चीन में फैले कोरोना वायरस के कारण सैकड़ों लोगों की जान जा चुकी है। पड़ोसी मुल्क में आई इस भीषण त्रासदी के कारण भारतीय बाजार में भी खासा प्रभावित होने लगा है। ग्वालियर के कारोबारियों को अब लोगों की जान के साथ ही अपने कारोबारों की भी चिंता सताने लगी है...क्योंकि चीन से आने वाले विभिन्न प्रोडक्ट की जरूरत के मुताबिक पूर्ति नहीं हो पा रही है। ग्वालियर के तमाम कारोबारियों का कहना है कि जो माल एक फोन लगाते ही उन्हें उपलब्ध करा दिया जाता था, उसी माल की डिलीवरी देने का निश्चित समय कंपनी के जरिए नहीं बताया जा रहा है। व्यापारियों के पास मौजूद स्टॉक लगातार खत्म हो रहा है और नया माल मिल नहीं पा रहा है। ऐसे में कारोबारी भी अनावश्यक माल मंगाने और स्टॉक करने के जुगत में भिड़ गए हैं। सबसे ज्यादा असर इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक और मोबाइल मार्केट पर दिखाई दे रहा है। मौके को भुनाने भुनाते हुए वैलेंटाइन वीक में व्यापारी गिफ्ट आइटम्स भी महंगे बेच रहे हैं। अधिकांश इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट चाइना मार्केट से ही आते हैं, लेकिन असेंबलिंग के लिए माल अब आना कम हो गया है।